Hey guys, my name is Gaurav Chaudhary and you are watching Mr Gaurav. तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? I hope आपसे बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JEE Main 2021 के बारे में। तो गाइस आप लोगों में से काफ़ी सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि भैया JEE Main की क्या Expected Dates होने वाली हैं, JEE Main 3 and JEE Main 4 की Expected Dates बता दो। तो गाइस मैं आपको इस वीडियो में JEE Main 3 और JEE Main 4 की Expected Dates बताने वाला हूं। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं आपके लिए ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस लाता रहता हूं और आपको अगर कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं JEE Main की, उसके बाद हम बात करेंगे JEE Advanced के बारे में। तो गाइस JEE Main का ये सीन है कि हमारे दो JEE Main पहले हो चुके हैं। अब बच्चों के मन में एक सबसे बड़ी क्वेरी ये है कि क्या हमारे अभी भी दो JEE Main और होंगे या फिर एक ही JEE Main कराया जाएगा, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ये सोच रहे हैं क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है आगे, ठीक है, हमारे पास अपना JEE Advanced भी exam करवाने के लिए टाइम नहीं बचा है, ठीक है, तो ऐसे में हमारा JEE Main सिर्फ एक ही होगा या अभी भी चांसेस है कि दो JEE Main हो जाए। तो, तो इसका आंसर तो ये है कि गाइस इस बात के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं कि अभी आपका दो JEE Main हो सकता है। आपका JEE Main 1 और JEE Main 2 ये दोनों के दोनों JEE Main अभी भी कंडक्ट करवाने बिल्कुल पॉसिबल हैं, क्योंकि लास्ट ईयर की अगर हम बात करें तो हमारे exam बहुत ही ज़्यादा ईयर के एंड तक पहुंच गए थे, आपको पता ही होगा अगर आपने लास्ट ईयर मुझे फॉलो करा था, मैंने सारी बातें बताई थी आपको। तो इस साल भी कुछ ऐसा ही होने को दिख रहा है। और जैसा कि आपको पता है कि काफ़ी सारे स्टेट्स में केसेस आने काफ़ी ज़्यादा कम हो गए हैं, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है इसकी कि आपके दोनों JEE Main हो जाएंगे और आपका जो JEE Advanced का exam है वो भी हो जाएगा। तो गाइस एक्सपेक्टेड डेट क्या है? तो गाइस एक्सपेक्टेड डेट की बात करें अगर हम, तो अगर हमारे दोनों JEE Main होते हैं जिसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, तो आप ये मान के चलो कि आपका जुलाई एंड तक, यानी जुलाई के एंड में, यानी मैं ऐसा कह सकता हूँ कि लास्ट वीक यानी फोर्थ वीक जो जुलाई का आपका होने वाला है उसमें आपका JEE Main 1 कंडक्ट करवाया बिल्कुल जा सकता है, ठीक है। आपका जो JEE Main 1 है वो आपका जुलाई के एंड में यानी जुलाई के लास्ट वीक में कंडक्ट करवाया जा सकता है। तो भैया JEE Main 2 कब होगा? आपका JEE Main 2 जो सेकेंड वीक ऑफ अगस्त या फिर थर्ड वीक ऑफ अगस्त में कंडक्ट करवाया जा सकता है, इसके काफ़ी हाई चांसेस हैं। और JEE Main 1 कब होगा? लास्ट वीक ऑफ जुलाई में कंडक्ट करवाने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। और अगर हम बात करें अपने दूसरे exam JEE Advanced के बारे में, तो गाइस आपका जो JEE Advanced का exam है उसके बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि वो सितंबर में हो जाएगा, ठीक है। आपका जैसे ही JEE Main 3 and JEE Main 4 होता है उसके विद इन अ मंथ, ये यानी हम ये कह सकते हैं कि लगभग 25 टू 30 डेज़ के बाद आपका JEE Advanced का exam हो सकता है। आपको यहाँ पर गैप बिल्कुल मिलेगा। काफ़ी बच्चों की ये क्वेरी थी कि क्या भैया हमारे JEE Main और JEE Advanced के exam में एक बड़ा गैप मिलेगा, यानी क्या हमें एक दो महीने का गैप मिलेगा। तो देखो, क्योंकि हमें पता है कि हमें वैसे ही बहुत ज़्यादा गैप मिल चुका है, अगर हमने यहाँ पे प्रिपरेशन नहीं करी तो अब अगर हमें कितना भी बड़ा गैप मिल जाए हम प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। जितना गैप मिलना चाहिए था उससे बहुत ज़्यादा गैप ऑलरेडी मिल चुका है। तो अगर आप बात करते हो JEE Main और JEE Advanced के बीच के गैप के बारे में, तो गाइस वहाँ पर आपको 25 टू 30 डेज़ का या मैक्स टू मैक्स 40 डेज़ का गैप आपको देखने के लिए मिल सकता है। 40 डेज़ से ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि आपको गैप मिलेगा, लेकिन फिर भी आप ये मान के चलो कि आपको अप्रॉक्स 30 डेज़ का यानी एक महीने का गैप आप जेईई मेन फोर्थ और JEE Advanced के बीच में देखने के लिए मिल सकता है। तो आपको ये बात तो क्लियर हो गई। अब एक लास्ट डाउट बचा है कि क्या हमारा जेईई मेन अगर सिर्फ एक ही जेईई मेन पॉसिबल हो पाता है तो वो कब होगा? तो अगर आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही जेईई मेन पॉसिबल हो पाता है तो वो आपका अगस्त में ही कराया जाएगा। जुलाई में फिर आपके एग्ज़ाम होने के बिल्कुल भी चांसेस नहीं है अगर एक जेईई मेन होता है तो। लेकिन इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है कि आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही जेईई मेन हो। क्यों? क्योंकि हमने लास्ट टाइम भी देखा था कि गवर्नमेंट ने भले ही टाइम को थोड़ा डिले करा, यानी एग्ज़ाम काफ़ी बार पोस्टपोन करे, उसके बावजूद भी आपके एग्ज़ाम अच्छे से सारे एग्ज़ाम कराए गए थे। तो इसके चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं कि आपके जितने भी एग्ज़ाम हैं, यानी आपका JEE main three, JEE main four और JEE Advanced, ये तीनों के तीनों एग्ज़ाम बिल्कुल होंगे। ये हो सकता है कि टाइम थोड़ा और डिले हो जाए, थोड़ा और पोस्टपोन हो सकता है, लेकिन अगर हम बात करें कि ना होने की तो कोई भी चांसेस नहीं है कि आपका एग्ज़ाम ना हो। क्योंकि काफ़ी सारे नादान बच्चे ये भी कह रहे थे कि भैया जैसे हमें ट्वेल्थ में प्रमोट कर दिया गया, क्या हमें ऐसे जेईई मेन में भी प्रमोट कर दिया जाएगा? तो यार ये तो अपने आप में बहुत फ़नी बात है कि जेईई मेन में कैसे प्रमोट कर सकते हैं। जहाँ तक बात है ट्वेल्थ की तो वो केस थोड़ा अलग हो जाता है, लेकिन यहाँ पर आपका जेईई मेन में ऐसे प्रमोट नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि ये आपका पहला एग्ज़ाम है। हाँ, काफ़ी बच्चों की ये भी क्वेरी है कि भैया हमारे ऑलरेडी दो जेईई मेन हो चुके हैं, जेईई मेन वन और जेईई मेन टू। तो देखो वहाँ पर काफ़ी सारे बच्चों ने एग्जामिनेशन फॉर्म ही फिल नहीं करा था, जिस वजह से काफ़ी सारे बच्चे एग्ज़ाम ही नहीं दे पाए। तो उन बच्चों ने सोचा था मैं सारी प्रिपरेशन अपनी एंड में करूँगा, या अगर उन्होंने प्रिपरेशन उस टाइम नहीं भी करी हो या उसने अपनी मतलब एग्ज़ाम नहीं भी दिया हो किसी डर की वजह से या कोई अदर रीज़न हो सकता है, तो अब उसको मौका मिलना चाहिए। और ये गवर्नमेंट ने पहले ही बोला था कि हम आपको चार अटैम्प्ट देंगे, आपको चार अटैम्प्ट मिलेंगे एक साल के अंदर, चाहे कुछ भी हो जाए। इसके चांसेस बहुत कम है कि आपका एक भी अटैम्प्ट कम होता है, लेकिन अगर इनकेस आपका एक भी अटैम्प्ट कम होता है तो इससे आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी आपको टाइम काफ़ी मिल चुका है। और अगर जहाँ तक बात है एग्जामिनेशन की, तो मैं ये आपसे उम्मीद करता हूँ कि आपने लास्ट दो एग्ज़ाम भी दिए होंगे और आपने वहाँ से अपना एनालिसिस काफ़ी अच्छे से करा होगा। अगर आपने उन एग्ज़ाम में देखा होगा आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही, तो वैसी परफॉर्मेंस आपकी थोड़ी बहुत इंक्रीज़ हुई होगी अगर आपने पढ़ाई करी होगी, और अगर आपने पढ़ाई नहीं की होगी तो थोड़ी बहुत डिक्रीज़ हुई होगी, और वही परफॉर्मेंस आपकी यहाँ पर जेईई मेन थ्री में भी होने वाली थी। लेकिन अगर आपका एक एग्ज़ाम होता है ये तब की बात है, अगर आपके दोनों एग्ज़ाम होते हैं जिसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। मैं बार बार एक ही बात को इसलिए रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ये कन्फ्यूजन में अभी भी हैं कि क्या हमारे एक एग्ज़ाम होंगे या दोनों होंगे। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, आप बिल्कुल भी ज़्यादा चिंता ना करें, आप अपना पूरा फोकस अपनी पढ़ाई पर रखें, क्योंकि आपके इसके काफ़ी ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है कि आपके दो के दो exam ज़रूर होंगे, यानी JEE Main three and JEE Main four, ये दोनों exam आपके ज़रूर होंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। एक लास्ट पॉइंट पे बात कर लेते हैं कि काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे कि भैया कोरोना वायरस का थर्ड पीक भी आने वाला है, यानी बहुत जल्दी दोबारा से जैसे अभी बीच में हुआ था वैसे ही दोबारा से केसेस एकदम से बढ़ने शुरू हो जाएंगे। तो उस केस में क्या होगा, क्या हमारा जेईई मेन फिर से पोस्टपोन होगा या फिर नहीं? तो देखो, अगर ऐसा दोबारा होता है, यानी केसेस जैसे अभी आ रहे थे डेली के, आपको पता है तीन से चार लाख केस पहुंच गए थे, यानी दो दो लाख तीन तीन लाख केस डेली आ रहे थे पूरे इंडिया के अंदर में। तीन लाख केस कम नहीं होते, दो लाख केस कम नहीं होते। जब इतने केस डेली आने लगेंगे तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल ही नहीं है कि ऐसे में आपका exam करवाया जाए, भले आपका वो कितना भी बड़ा से बड़ा exam हो, क्योंकि उस टाइम सबसे बड़ी चीज़ हो जाती है हमारी हेल्थ, और अभी भी हमारे लिए सबसे बड़ी चीज़ है हमारी हेल्थ। तो अगर ऐसा होता है कि पीक दोबारा बहुत ही तेज़ी से आता है तो फिर से आपके exam हंड्रेड परसेंट पोस्टपोन होंगे। इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि अगर दोबारा पीक आता है तो आपका exam फिर से पोस्टपोन करा जाएगा, और जब तक सब कुछ नॉर्मल नहीं होता तब तक आपका exam होने की कोई भी प्रोबेबिलिटी नहीं है। देखो, ऐसा तो बिल्कुल नहीं कह सकते कि जब केस जीरो आने स्टार्ट होंगे तभी आपका exam होगा, ये भी पॉसिबल नहीं है। तो, तो फिर शायद दो तीन साल exam नहीं हो पाएगा, क्योंकि एकदम से किसी भी चीज़ को ख़त्म करना ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। लेकिन धीरे धीरे जिस हिसाब से अभी केस कम हो रहे हैं, इस हिसाब से तो यही चांसेस हैं कि आपका जेईई मेन वन और जेईई मेन टू और एडवांस, ये तीनों के तीनों exam बिल्कुल जिस टाइम पे मैंने बताए उस टाइम पर हो जाएंगे। तो गाइस I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करना, जितना हो सके उतना शेयर करो, अपने हर एक ग्रुप में शेयर करो, अपने सारे फ्रेंड्स को बताओ कि ये जेईई मेन की Expected Dates होने वाली है, तो इसके अकॉर्डिंग मुझे और तुझे दोनों को, हम दोनों को मिलकर पढ़ाई करनी है ना। टाइम मोटिवेटेड रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी आप लोग ज़्यादातर लोग मॉक टेस्ट दे रहे हैं और उनके रिजल्ट काफ़ी अच्छे नहीं आ रहे, तो अगर आप में से कोई चाहता है कि मैं मॉक टेस्ट को कैसे दें, इस पर वीडियो बनाऊँ, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। मैं आपको पूरा बता दूंगा कि आपको मॉक टेस्ट कैसे देना चाहिए, उसका एनालिसिस कैसे करना चाहिए और उससे एक अच्छा आउटपुट कैसे निकालना चाहिए। अगर आपको इस पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो चलिए मिलता हूँ मैं आपसे किसी अगली वीडियो में।